नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में हम लोग अपना नया सब्जेक्ट सर्वेइंग स्टार्ट करेंगे। और सर्वेइंग फर्स्ट है ये आप लोगों का, जो लोग भी अपना सर्वेइंग फर्स्ट जिनके भी सिलेबस में हो, अलग अलग बोर्ड में अलग अलग सेमेस्टर में आता है ये। तो जो लोग भी अगर बीटी यूपी से हैं तो इस समय 4th semester में है, ठीक है। अभी बाकी लोगों के अलग अलग सेमेस्टर में हो सकता है, बट सिलेबस सबका लगभग एक ही है, ठीक है। <clears throat> इसके क्लास शुरू करने से पहले दो मिनट की जानकारी, आपका जो एंड्रॉयड ऐप है उसको डाउनलोड कर लीजिए और कोई भी जानकारी आपको चाहिए होगी अगर अपने सिलेबस के लिए कि मतलब हमारा कहाँ चल रहा है कैसे है, तो आपको एंड्रॉयड ऐप है अपना, आपका नंबर यहाँ पर दिया गया उस पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं Whatsapp के थ्रू में। क्या क्या क्लास के फीचर्स हैं उनको एक बार आप देख लीजिए यहाँ पे, ठीक है। इन इन राज्यों को हम लोग कवर कर रहे हैं, इनको भी थोड़ा ध्यान रखिएगा आप लोग, ठीक है। एंड्रॉयड ऐप पे बहुत सारे फ्री मटेरियल्स भी आपको मिल जाते हैं, जैसे कि अपनी पीडीएफ बुक वगैरह, या फिर जो रिवीजन क्लास होती है उनकी फ्री नोट्स मिल जाती है। सब कुछ तो नहीं, लेकिन कुछ फ्री कंटेंट भी इस पर आपको मिलता है। जब भी कोई क्लास रिवीजन वगैरह की हो तो आप अगर पैसा नहीं भी दिए तब भी आप इस पर, ठीक है ना, तो ऐप पर एक्टिव रहिए। ऐप पर आप जुड़ जाते हैं तो आपको बहुत सारे फायदे मिलेंगे। डाउनलोड रखिए। सिविल इंजीनियरिंग से बिलोंग करते हैं और Civil Tech solution अगर मोबाइल में नहीं है तो फिर थोड़ी दिक्कत तो है, ठीक है ना, रखिएगा इसको फोन में। बाकी चलिए आज हम लोग अपना अगला सब्जेक्ट स्टार्ट करते हैं। जो लोग ज्वाइन करना चाहते हैं कोर्स वो लोग जरूर अपना, अभी सेमेस्टर क्लास में फीस जो है यहाँ पे रिवील नहीं करूंगा, लेकिन हाँ फीस इस समय बहुत कम चल रही है, ऑफर के टाइम में है, तो आप देख लीजिएगा उसको जाके। चलिए आइए देख लीजिए। बाकी ज्यादा जानकारी हो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक चीज जरूर आपको लिंक मिलता है कि कोर्स कैसे लेना है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। जहां वीडियो का नाम लिखा है उस पर क्लिक करिए, लिखा हुआ मिल जाएगा कोर्स कैसे खरीदें, और वहां से सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। जो लोग अलग अलग परेशान होते हैं। आइए सबसे पहले हम लोग अपना सर्वेइंग फर्स्ट का सिलेबस देख लेते हैं, क्या है अपना सर्वेइंग फर्स्ट का जो सिलेबस है वो क्या है, चलिए उसको देख लीजिए। सबसे पहला चैप्टर जो आपका है वो इंट्रोडक्शन है। सिलेबस तो हमने पूरा डिस्कस कर लिया था, पूरे सिलेबस डिस्कशन के बाद हम लोग इंट्रोडक्शन है, जिसमें से basic principles of surveying, concept and purpose of surveying, measurements, linear and angular, unit of measurements, ये सारी चीजें। फिर उसके बाद है instrument used for taking these measurements, classification based on surveying instrument, ठीक है ना। एक चीज आपको मैं बता दूं कि ये टॉपिक जो है इसमें कुछ कम लिखे हैं, थोड़ा सा ज्यादा तो हमको जानना ही पड़ेगा, आप भी जानते हैं। जो लिखा गया है वो बहुत बेस है, लेकिन हम लोग बात करेंगे किसके बारे में, जो थोड़ा सा एक्स्ट्रा हो, ठीक है ना। तो चलिए अब बात करते हैं सबसे पहले तो जो लोग बिल्कुल नहीं जानते हैं, नए हैं, उनके लिए मैं आज बात कर लूँ आपसे कि सर्वेइंग क्या है। तो सर्वेइंग का मतलब हिंदी में होता है सर्वेक्षण, सर्वेक्षण। और इसको सर्वेइंग का बहुत जनरल मतलब देखिए, पूरा जो आपका एम है, ऑब्जेक्ट है, जो कि आपने सिलेबस में देखा, ठीक है ना। सबसे पहले बेसिक प्रिंसिपल दे दिया था, तो पहले तो हम लोग डेफिनेशन की बात करेंगे, ठीक है ना। डेफिनेशन की बात करेंगे और डेफिनेशन जो आपकी कहती है, यानी जो इसकी परिभाषा कहती है, वो क्या कहती है इसके बारे में और हमें इसका क्या करना है। देखिए सर्वेइंग का आपके सिलेबस में उद्देश्य सिर्फ और सिर्फ इंजीनियरिंग सर्वे से है, ठीक है। इंजीनियरिंग सर्वे वो सर्वे है जिसके तहत हम लोग सर्वे करके किसी भी पॉइंट्स हो, कई सारे पॉइंट्स हो, उनके बीच की रिलेटिव पोजीशंस निकालते हैं, ठीक है ना। डेफिनेशन क्या कहती है देखिए, और फिर उस डेफिनेशन को, जो पूरी डेफिनेशन है उसको समझने का प्रयास करिए, आधी बात वैसे क्लियर हो जाएगी। फिर मैं क्या बताऊंगा, मैं क्या समझाऊंगा, वो तो आपको लेक्चर के अंत तक जाते जाते समझ में आ ही जाएगा। तो डेफिनेशन सेज कि सर्वेइंग, सर्वेइंग मैं हिंदी भी बोलूंगा इंग्लिश भी सर, तो दोनों लैंग्वेज में किसी को दिक्कत नहीं हुई है। कुछ बच्चे जो शुरू में थोड़े से वो दिक्कत करते हैं कि सर इंग्लिश लिख रहे हैं या हिंदी लिख रहे हैं, सबकी समस्याएं हैं, लेकिन आप अगर पढ़ना चाहते हैं तो समझ में आएगा, सब कुछ आएगा, लेकिन आप अगर नुक्स निकालने बैठे हैं तो हो सकता है आपको दिक्कत हो। तो मैं दोनों बातें करूंगा। Surveying is an art, an art to determine to determine relative positions of point, relative positions of positions of points by measuring by measuring by measuring angle angles and distance, या कह सकते हैं कि by by taking angular angular and linear measurements, linear measurements। मतलब मैं इसका हिंदी मतलब अगर आपको समझाऊं, सर्वेक्षण एक कला है जिसके द्वारा बिंदुओं के बीच सापेक्षिक स्थिति निकाली जाती है कोणीय और रैखिक मापों के द्वारा, ठीक है ना। अब ये सब हम क्या कह डालें जो समझ में नहीं आया। यदि आपको किसी क्षेत्र में कोई कंस्ट्रक्शन का काम करना है, मूल बात समझिएगा, ये डेफिनेशन तो यही है, लेकिन इस डेफिनेशन को समझने का प्रयास करते हैं। यदि किसी क्षेत्र में कोई कंस्ट्रक्शन का काम शुरू करना है, सपोज करिए आप क्या क्या कर शुरू कर सकते हैं, रोड शुरू कर सकते हैं आप, आप बिल्डिंग शुरू कर सकते हैं, आप आप कैनाल का काम शुरू कर सकते हैं, आप रेलवे लाइन का काम शुरू कर सकते हैं, रेलवे लाइन का काम शुरू कर सकते हैं, आप ब्रिज को बना सकते हैं या फिर डैम को बना सकते हैं। इन सब के लिए आपको ये पता होना चाहिए कि उस क्षेत्र में उस क्षेत्र की स्थिति क्या है। उस क्षेत्र की स्थिति का अर्थ यह है कि उस क्षेत्र में लोग कहाँ फैले हुए हैं, किस पोजीशन में, और जहां से उस क्षेत्र में वो चीज बनाई जानी है उसके अगल बगल कैसा सिस्टम है, ठीक है ना। आप बिल्कुल भी कोई डैम ऐसी जगह नहीं बनाना चाहेंगे जहां पर पानी की हाइट अवेलेबल ना हो, फिर उस डैम का क्या करेंगे। तो डैम में और एक गड्ढे में क्या अंतर होता है, एक पॉन्ड में और उसमें क्या अंतर होता है? अंतर बस इतना ही होता है कि डैम ऊंचाई पर बनाया जाता है और जो गड्ढा वगैरह होता है वो सबसे निचले तल पे बनाया जाता है। तो किसी भी चीज को बनाने से पहले उस क्षेत्र का जायजा लेना, और उस जायजा को नक्शे पर उतारना कहलाता है सर्वेक्षण। सर्वेक्षण एक कला है जिसके द्वारा लीनियर यानी रैखिक, एंगुलर यानी कोणीय मापों के द्वारा बिंदुओं के बीच में सापेक्षिक स्थिति निकाली जाती है। ये सापेक्षिक स्थिति शब्द का क्या मतलब है? बिंदुओं के बीच सापेक्षिक स्थिति शब्द का क्या मतलब है? यदि आप नहीं जानेंगे कि एक पॉइंट दूसरे पॉइंट से कितनी दूरी पर है तो आप उनके बीच की, मतलब केवल दूरी नहीं, उनके बीच का दिशा भी, कि वो एक दूसरे से एक्चुअली किस पोजीशन पर लाई करते हैं। जब आप ये जान जाएंगे कि वो एक दूसरे से किस पोजीशन पर लाई करते हैं तो आप उनको ठीक से प्लॉट कर पाएंगे। और जब ठीक से प्लॉट करने लगेंगे तो आपका ठीक से नक्शा भी बनने लगेगा। अब ये नक्शा बनाना क्यों जरूरी है? तो आप एक चीज जान लीजिए, आपको कोई ब्रिज गुजारना था, मान सपोज करिए एक रोड ही बनानी थी, आपको आपको रोड ही बनानी थी, तो रोड बनाने के लिए मान लीजिए आपको मिला प्रोजेक्ट की कुछ गांवों को जोड़ने वाली सड़क बनाई जानी है, और आपने कहा कि ठीक है, यहां से खड़े होकर के आपने उम्मीद किया कि यहां तक किस जगह को जोड़ दें, या फिर सपोज नहर गुजारनी थी, ठीक है, आपको नहर गुजारनी थी, आप नहर कहाँ से खोद रहे हैं, बंगाल की खाड़ी के अगल बगल सा कोई शहर लेकर के उधर से उल्टा चढ़ रहे हैं ऊपर की तरफ, तो पानी बंगाल की खाड़ी में से लेकर जाएंगे ऊपर तो जाएगा पानी। नहर हमेशा उसी जगह पर होगी जहां से पानी ग्रेविटी के थ्रू नीचे आ सके। तो पहले तो आपको ये जानना पड़ेगा कि पृथ्वी पे कौन से बिंदु ऊंचे हैं और कौन से नीचे हैं। आप बता सकते हैं कि आप जिस शहर में बैठे हुए हैं उस शहर की ऊंचाई बनारस की तुलना में कम है या ज्यादा है? तो कहेंगे सर बनारस हम तो नहीं यहां से बता पाएंगे, लेकिन जानते हैं हर बिंदु की ऊंचाई आपको मालूम करनी पड़ेगी, ये भी सर्वेक्षण का ही नियम है। मालूम करने से ये होगा कि जब नहर खोदी जाएगी तो नहर लगातार ढाल पे चलती जाती है, तो बनारस में स्थित पानी आपके शहर में चढ़ जाए ये बिल्कुल जरूरी नहीं है, आपके शहर का पानी बगल वाले में चढ़ जाए बिल्कुल जरूरी नहीं है। मतलब ये पता रहना चाहिए कि कौन सा बिंदु ऊंचा है कौन सा नीचा है। दूसरा, कौन से बिंदु पर से चीजों को गुजारना ठीक है और कहां से गुजारना उसको ठीक नहीं है। ये सारी चीजें समझने के लिए पहले उस क्षेत्र का जहां पर वो काम किया जाना है उस क्षेत्र का एक नक्शा बना होना चाहिए, जिस नक्शे में उन जगहों की सारी डिटेल, जैसे उस जगह के अगल बगल में क्या है, उस जगह के ऊंचाई कितनी है, उस जगह का कंटूर मैप मिल जाए तो उसकी टोपोग्राफी भी क्लियर हो जाएगी। ये सारी चीजों पर हम लोग को डिस्कशन करने के लिए हमको क्या चाहिए होता है, हमको चाहिए होता है उस जगह का मैप। जैसे आपके पास भारत का नक्शा है जिसको देख के आप आसानी से बता सकते हैं कि दिल्ली जो है वो राजस्थान के नजदीक है, मतलब ऐसे सोचा जाए तो, और तमिलनाडु से दूर है। क्या आप ऐसे बैठे बैठे क्या बता लेंगे कि कितनी दूरी है? अब कुछ लोगों ने नक्शा देखा है तो माइंड फिट है, लेकिन आपको इतना ही पता अगर क्लियर पता हो तो आप बता दीजिए कि आ, कोई ऐसे शहर का नाम, मान लीजिए हमने बोल दिया यहाँ से मिर्जापुर से लेके सोनभद्र की दूरी कितनी है, जो लोग जानते होंगे वो बता लेंगे, नई नक्शा देखेंगे उससे बता लेंगे। लेकिन इन चीजों को ठीक से समझने के लिए वो नक्शा पहले बना कैसे, वो नक्शे में हर चीज अगर सही जगह पे सेट होगी तभी तो वो बन पाएगा। तो उस सही जगह पर नक्शे को सेट करके जो बनाने का काम है वो किसका काम होता है, सर्वेयर का। मतलब एक सर्वेयर ही होता है सिविल इंजीनियरिंग में जो एक सर्वे का मैप बनाता है। सामान्य नक्शा जो होता है, जो कोई बनाई जाने वाली चीज है, जैसे बिल्डिंग बनने वाली उसका नक्शा बनवाने गए, ब्रिज बनने वाला है उसका, हर चीज का नक्शा जो आप बनवाते हैं which has to be constructed, वो तो आर्किटेक्चर करते हैं। लेकिन किसी जगह का नक्शा बनाना जो ऑलरेडी है उसकी एक फोटो तैयार करना कहलाता है किसका काम, सर्वेयर मैप, और वो काम करता है सिविल इंजीनियर। बात समझ आ रही? एक आर्किटेक्ट का बनाया हुआ नक्शा वो होता है जो चीज बनाई जानी है, जो बनी नहीं है, जो है नहीं वहीं पर जब सिविल इंजीनियर अपना मैप देगा कि ये उस क्षेत्र का नक्शा है, तो उसी क्षेत्र के उसी नक्शे पर आर्किटेक्ट अपना एक नक्शा बनाएगा जिस पर वो कंस्ट्रक्शन होगा जिसकी जरूरत है। बात समझ में आ रही ना? तो ये एक सर्वेयर सर्वे का काम है। मतलब आपको अब तक सर्वे का काम समझ में आ गया होगा कि अगर एक बिंदु को दूसरे बिंदु मान लीजिए जोड़ना है, मान लीजिए हमको पता करना है कि यहाँ चलिए हमने यहाँ लिख दिया दिल्ली, हमने यहाँ लिख दिया दिल्ली, तो जब तक दिल्ली से गोरखपुर की दूरी, दिल्ली से बनारस की दूरी, दिल्ली से इलाहाबाद की दूरी नहीं पता रहेगी, आप प्लस दिल्ली से गोरखपुर आपने कहा सर साढ़े सात सौ किलोमीटर, हम चले आए नीचे साढ़े सात सौ किलोमीटर, गलत हो जाएगा। तो जब तक आपको ये ना पता रहे कि दिल्ली से किस दिशा में और कितनी दूरी पर गोरखपुर है, तो फिर आप वहां की दूरी वहां की दूरी आप नहीं, उस जगह का नक्शा ठीक से नहीं बना पाएंगे। जब हर पॉइंट पता रहेगा तो सारे पॉइंट्स को घेर करके नक्शा बन जाएगा। मतलब बिंदुओं की सापेक्षिक स्थिति, रिलेटिव पोजीशन को निकालना एक सर्वेयर का काम है, उसको कागज पे प्लॉट करके एक इंजीनियरिंग नक्शा तैयार करना भी सर्वेयर का काम है। बात समझ आ रही है? मतलब फिर से मैं बोल दूं डेफिनेशन, सर्वेक्षण एक कला है जिसके द्वारा कोई सर्वेयर बिंदुओं के बीच सापेक्षिक स्थिति, उनके बीच रैखिक और कोणीय मापन लेकर के ज्ञात करता है। उन मापे गए आंकड़ों से वो नक्शे भी बनाता है और उन्हीं नक्शे का प्रयोग करके हम लोग क्या करते हैं, आगे का काम अपना प्रोसीड कराते हैं। मतलब कोई भी काम आपको इंजीनियरिंग में शुरू करना है, कोई भी काम आपको इंजीनियरिंग में सब शुरू करना है तो सर्वे सबसे पहला काम होगा। सबसे पहला काम आपका क्या होगा, सर्वे होगा। बात समझ आ रही है? सबसे पहला काम सर्वे होगा। क्लियर है? जब भी सर्वे किया जाता है किसी भी क्षेत्र का, ठीक है ना, सर्वे जब भी किसी क्षेत्र का किया जाता है तो फाइनल एजेंडा नक्शा बना के दे देना है और उस नक्शे से हम लोग उस क्षेत्र की पूरी जानकारी ले लेंगे। ठीक है, सर्वे कई टाइप के होंगे, उनका क्लासिफिकेशन करेंगे। उससे पहले हमको पढ़ना पड़ेगा basic principles of survey, basic principles of survey.
Basic principles of survey, यानी सर्वेक्षण का जो मूल सिद्धांत है, सर्वे के मूल सिद्धांत, सर्वेक्षण के सर्वेक्षण के मूल सिद्धांत, मूल सिद्धांत, सर्वेक्षण के मूल सिद्धांत। समझ गए बात को? मूल रूप से सर्वेक्षण जब करने जाएंगे आप तो उनके लिए दो सिद्धांतों को अपनाया गया, ठीक है ना। कहा गया कि अगर इनको कहा किया जाएगा तो पूरा सर्वे ठीक से चलेगा, ठीक ठाक तरीके से कहा गया, ठीक है ना। मतलब इनको फॉलो करना कंपलसरी था हर सर्वेयर के लिए। तो इस सर्वे के पहले सिद्धांत को जब बनाया गया तो बोला गया working from whole to part, working from whole to part, मतलब इसको कहते हैं कार्य को कार्य को पूर्ण से अंश की ओर बढ़ाना, पूर्ण से अंश की ओर बढ़ाना, अंश की ओर बढ़ाना, ठीक है। यानी कि आप, अच्छा एक चीज और है, Survey First में न्यूमेरिकल भी है, तो इसको थ्योरेटिकल सब्जेक्ट समझने की गलती मत करिएगा, आगे न्यूमेरिकल आपको पता चलेंगे, हिला के रख देंगे, ठीक है। और लेकिन मेरी गारंटी ये भी है कि मैं सर्वे को हिला के रख दूंगा, बने रहिए और देखते जाइए, ठीक है। तो कार्य को पूर्ण से अंश की ओर बढ़ाना जो होता है उसका अर्थ होता है कि आपने कोई काम शुरू किया उसको पूर्ण से लेके अंश की ओर बढ़ाइए। मतलब कभी भी आप बाउंड्री को पहले क्लियर करिए और उसके अंदर की तरफ काम को बढ़ाते आइए, मापने का, बनाने का, जो भी काम आप कर रहे हैं, ठीक है। कभी भी अंश से पूर्ण की ओर मत बढ़िए, हमेशा होल टू पार्ट जाना है, न कि पार्ट टू होल आना है। तो कभी भी कोई अंदर का काम पहले करके धीरे धीरे बाहर बढ़ने की कोशिश मत करिएगा, हमेशा काम की पहले बाउंड्री तय करिएगा और उसके बाद अंदर आइएगा, ठीक है ना। इसका मुख्य वजह होता है कि इससे होने वाली त्रुटियां यानी एरर्स क्या होती हैं, धीरे धीरे सिमट जाती हैं। इसको अपनाने से इसको अपनाने से इस सिद्धांत को अपनाने से इसको अपनाने से अभी मैं समझिए ध्यान से, इसको अपनाने से त्रुटियों का त्रुटियों का त्रुटियों का त्रुटियों का लगभग निराकरण हो जाता है, लगभग निराकरण हो जाता है, या त्रुटियां सिमट जाती हैं, निराकरण या समेटन, ठीक है ना, समेटन हो जाता है, हो जाता है। इसका मतलब होता है कि if we work from whole to part the errors will be accumulated. Errors will be accumulated का मतलब होता है ये त्रुटियां संचित होकर के अपने आप ही क्या होती हैं, खत्म हो जाती हैं। हमेशा सर्वे करते समय पहला सिद्धांत आपको ये ध्यान रखना है, नहीं क्या पढ़ा रहे हैं ये नहीं समझ में आ रहा ना, अगर आपको मैं याद दिला दूं, यही पढ़ा रहा हूं मैं, कहीं भटका नहीं हूं, मैं आपको यही समझाने की कोशिश कर रहा हूं। We are here, समझ में आ रही बात ना? तो हमने क्या कहा कि इसको काम को हमेशा पूर्ण से अंश की ओर बढ़ाना, जिससे त्रुटियों का स्वतः निराकरण हो जाए, पहला सिद्धांत है। दूसरा मुख्य सिद्धांत क्या है? Locating a new point, locating a new point, new point with the help of, with the help of, help of minimum two reference point, minimum minimum two reference point, reference point. मतलब किसी भी नए बिंदु की स्थिति का निर्धारण कम से कम दो संदर्भ बिंदुओं की सहायता से करना। किसी भी नए बिंदु की स्थिति का निर्धारण कम से कम दो संदर्भ बिंदुओं की सहायता से करना। मतलब आपने सर्वे जब शुरू किया तो पहला काम तो ये करना कि बाहर से अंदर की ओर काम करना। दूसरा, जब भी कोई नए बिंदु के बारे में बताना कि this is the point, तो उसकी स्थिति दो तरीके से बताना, किसी एक तरीके से नहीं। जैसे अगर कोई, मैंने अभी अभी थोड़ी देर पहले आपसे बोला कि आप अगर ऐसा करेंगे कि आप बोलेंगे कि दिल्ली यहां पे है, आपने अगर यहां बोल दिया कि यहां पर क्या है, दिल्ली है, तो आप केवल ये कह दें कि यहां से साढ़े सात सौ किलोमीटर चले जाइए और गोरखपुर आ जाएगा, तो साढ़े सात सौ किलोमीटर दिल्ली से यहां भी होगा, यहां भी होगा, यहां भी होगा, यहां भी होगा, सब साढ़े सात सौ किलोमीटर होंगे। लेकिन आपको एक चीज तो आपने बताया, इसको डिफाइन करने के लिए आपने एक चीज बताया डिस्टेंस कहां से, दिल्ली से, फिर आपने डायरेक्शन भी बताना है कहां से, दिल्ली से। मतलब दिल्ली एक संदर्भ बिंदु है जिसको लोग जानते हैं या जो जानता है जिसको जाना है। अब ये ना कह दिए कि सर गोरखपुर ना यहां से कौड़ीराम से साठ किलोमीटर है, तो जो कौड़ीराम को ही नहीं जानता है वो क्या जानेगा कि गोरखपुर वहां से कितनी दूरी है। तो जो बिंदु से आप बता रहे हैं पहले तो उसके बारे में मालूम होना चाहिए। हमने यहां कहा कि locating a new point, locate करना एक नए बिंदु को with the help of minimum two points नहीं लिखा हूं, टू पॉइंट्स नहीं, टू रेफरेंस पॉइंट। रेफरेंस बिंदु उसको कहते हैं जिसके बारे में व्यक्ति पहले से जान रहा हो। जैसे हमने दिल्ली के बारे में बोला, दिल्ली को आप जानते हैं तो उसकी मदद से साढ़े सात सौ किलोमीटर दूरी पर जाइए और इस दिशा में जाइए, गोरखपुर मिल जाएगा। लेकिन यदि आप दिल्ली को ही नहीं जानते हैं तो Delhi is a point but it is not acting as a reference point. If the observer is not knowing what exactly Delhi is और where exactly Delhi is, मतलब कहां पे दिल्ली है ये पहले अगले को समझना पड़ेगा, उसके बाद, यानी वो संदर्भ का काम कर रहा है। दिल्ली जो है एक रेफरेंस का काम कर रही है उस जगह पर पहुंचने के लिए या उस जगह के बारे में जानकारी लेने के लिए। बात समझ रहे हैं? यानी कि हमने ये समझा कि ये जो दो जो दो मुख्य सिद्धांत हैं ये क्यों बताया गया, क्योंकि अगर एक ही एक ही तरह से लोकेट करेंगे किसी पॉइंट को तो उसके कई मतलब निकलेंगे। जैसे दिल्ली से साढ़े सात सौ किलोमीटर दूरी, तो इसका सही सही स्थिति पता चल पाया, किसी बिंदु की सही सही स्थिति निर्धारण हो, इसके लिए इस सिद्धांत को मानना जरूरी है। पूरे सर्वे में पहला मुख्य सिद्धांत है working from whole to part, दूसरा मुख्य सिद्धांत है किसी भी नए बिंदु के बारे में कम से कम दो रेफरेंस यानी दो संदर्भ बिंदुओं की मदद से बताना, उससे कम नहीं। बात समझ में आ गई होगी मेरी कि मैं क्या समझाना चाहता हूं, दोनों सिद्धांत क्या है सर्वे के, ठीक है, ये दोनों सिद्धांत हुए। अब चलिए, सर्वे आपने किया कि हाँ सर इतने सारे सर्वे हो गए, अब आप बताइए पहले इनके बारे में कि आपने ये बताया सर कि सर्वे क्या है, सर्वे करते समय मुख्य सिद्धांत कौन से अपनाने हैं। आप मैं सर्वे के टाइप बता दूं आपको। अगर मैं टाइप्स ऑफ सर्वे की बात करूं तो टाइप्स ऑफ सर्वे की अगर मैं बात करता हूं यहाँ पे, टाइप्स ऑफ सर्वे की अगर मैं बात करूं तो दो तरीके से, दो क्या और कई तरीके से, मतलब मैं तीन तरीके से कम से कम सर्वे को बांट देता हूं, ठीक है ना। सर्वे को कम से कम तीन तरीके से मैं बांट देता हूं। वो तीन तरीके सर्वे के क्या क्या हैं। पहली चीज सर्वे को बांटने का तरीका जो है वो है on the basis of on the basis of basis of earth's curvature. दूसरा हमने लिखा यहाँ पे on the basis of on the basis of object और पर्पज पर्पज और अगला हमने लिख दिया on the basis of instrument used, on the basis of basis of instrument used, ठीक है ना। तीन तरह से सर्वे को हमने बांटा। अर्थ कर्वेचर के आधार पर यह माना गया कि नक्शा तो पृथ्वी पर ही बनेगा, लैंड सर्वे इसको कई बार कहा जाता है Survey First को। तो इसमें बांटा गया कि कम दो तरह के होते हैं सर्वे। एक होता है प्लेन सर्वे, प्लेन सर्वे इसको बोलते हैं समतल सर्वेक्षण, समतल सर्वेक्षण, ऐसे मत लिखिए बल्कि इस तरह से लिख लीजिए इसको, इसको बोलते हैं पहले वाले को प्लेन सर्वे, प्लेन सर्वे, और दूसरे वाले को बोलते हैं हम लोग जियोडेटिक सर्वे, जियोडेटिक सर्वे। अब ये प्लेन सर्वे को बोलते हैं हम लोग समतल सर्वेक्षण, समतल सर्वेक्षण, और दूसरे वाले को बोलते हैं हम लोग दूसरे वाले को बोलते हैं हम लोग, इसको बोलते हैं समतल सर्वेक्षण, जियोडेटिक को हिंदी में बोलते हैं, बस मुझे एक मिनट का समय दीजिए मैं भी बता दे रहा हूं, भूपृष्ठीय सर्वेक्षण। क्या बोलते हैं इसको? भूपृष्ठीय सर्वेक्षण, भूपृष्ठीय सर्वेक्षण, ठीक है ना, भूपृष्ठीय सर्वेक्षण, जियोडेटिक सर्वे को बोलते हैं। अब ये दोनों क्या होते हैं फिर देखिए, एक आधार पर किसी चीज को बांटने के कई आधार हो सकते हैं। मैंने कई बार बताया कि जब बांटना ही है तो किसी, मैंने पूछा कि आपसे आदमी कितने प्रकार के होते हैं, तो आप कहिएगा कि सर छोटे बड़े, गोरे काले, बुद्धिमान बेवकूफ, तो हम कहेंगे यार लंबाई के आधार पर बताओ, तो आप कहेंगे कुछ छोटे और कुछ लंबे। तो इसी तरह सर्वे को बांटने के भी कई आधार हैं। एक सर्वे आपने बांटा कि पृथ्वी की वक्रता, पृथ्वी को क्या माने, फ्लैट मान लें या पृथ्वी घुमा हुआ है, कर्व है, यानी पृथ्वी पर जब आप टहलते हैं तो आप तो पृथ्वी को अच्छे तरीके से जानते हैं कि पृथ्वी कैसी है, ऐसे गोल है, लेकिन क्या आप इसको ऐसा माने कि आप मान लें यार ऐसे है, सीधा है, क्योंकि देखिए इतना बड़ा है ना कि हमको तो सीधा ही लगता है, भले वो घुमा हुआ है लेकिन ये इतना बड़ा है कि हमको सीधा ही लगता है। क्यों? क्योंकि गोला बहुत बड़ा है। आप यहां से छोटी सी दूरी को अगर बात करेंगे, देख रहे हैं इतनी छोटी सी दूरी, आपको मैं अगर जूम कर दूं, देखिए यहाँ पे ध्यान से देख रहे हैं, ये छोटी सी दूरी है यहाँ पे, ये इस छोटी सी दूरी के बीच में बता सकते हैं ये आर्क है कि एक लाइन है, ये छोटी सी दूरी आर्क है कि लाइन, आप बता सकते हैं। तो आप कहेंगे सर ये तो क्या लाइन का, इतनी इतना ही दूरी पे बस ध्यान दीजिए। तो इस तरह आप एक छोटे से जगह पे रहते हैं, उसमें इतना सीधा है, ये इतना बड़ा इसका घेरा है कि लगता है कि सीधा है। तो इससे आप समझ चुके होंगे कि ये डिपेंड करता है कि हम लोग कितनी दूरी पर काम कर रहे हैं, ठीक है। तो ऐसा सर्वेक्षण जिसमें पृथ्वी को समतल मान लिया गया, तो जाहिर सी बात है छोटे छोटे जगह पर अगर काम करना है तो ये समतल मान लेना ही ठीक है, क्योंकि भूपृष्ठ पर इसको वक्र मानना थोड़ा कठिन हो जाता है। तो इसलिए हम लोग जब हम लोग बात करते हैं किसकी, प्लेन सर्वे की, तो हम लोग कहते हैं इसमें इसमें पृथ्वी की वक्रता को छोड़ दिया जाता है, इसमें पृथ्वी की वक्रता को, वक्रता मतलब घुमाव को, वक्रता को ध्यान में नहीं रखा जाता। ध्यान समझिएगा, ध्यान में नहीं रखा जाता, नहीं रखा जाता। In this type of survey curvature of the earth is neglected. In this type of survey curvature of the earth is neglected. क्या हिंदी इंग्लिश वाले लोगों को शिकायत है क्या? अगर शिकायत है तो इससे ज्यादा कोई दूर भी नहीं कर पाएगा, मेरा यकीन करिए आप, ठीक है ना। मतलब हमने बोला इसमें पृथ्वी की वक्रता को ध्यान में नहीं रखा जाता। In this type of survey curvature of the earth is neglected. In this curvature of the earth is considered. इसमें वक्रता को ध्यान में रखा जाता है, इसमें वक्रता को ध्यान में ध्यान में रखा जाता है, ध्यान में रखा जाता है, रखा जाता है, ठीक है ना। मतलब in this survey, in geodetic survey, curvature the curvature of the earth is taken into account, curvature of the earth is taken into account, मतलब इसको वक्रता को ध्यान में रखा जाता है। दूसरी चीज अगर हम लोग बात करें इसी तरह से, पृथ्वी की वक्रता को ध्यान में रखा जाता है, इसमें इसमें नहीं रखा इसमें नहीं रखा जाता, ठीक है। इस ये तो जाहिर सी बात है, ये कम परिशुद्ध है, यानी लेस एक्यूरेट है, कम परिशुद्ध है, कम परिशुद्ध, जबकि ये क्या है, ज्यादा परिशुद्ध है। दोनों में कंपेयर करते चल रहे हैं, ज्यादा परिशुद्ध है, ज्यादा परिशुद्ध है। अगर और आगे हम लोग बातें करें, अगर और इसके बारे में हम लोग बातें करें तो हम कहेंगे कि ये छोटे एरिया, छोटे क्षेत्रफल, छोटे क्षेत्रफल लगभग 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 दो सौ साठ या दो सौ पचास, दोनों लिखा रहता है, दोनों सही है, घबराने की जरूरत नहीं है, कोई एक ही देगा क्वेश्चन में। दो सौ साठ स्क्वायर किलोमीटर से से कम के लिए उपयुक्त है, कम के लिए उपयुक्त है, उपयुक्त है। इसमें क्या लिखेंगे, जब जब क्षेत्रफल, मतलब जिस पर हम लोग सर्वे कर रहे हैं, जब क्षेत्रफल दो सौ साठ स्क्वायर किलोमीटर से ज्यादा हो, ज्यादा हो तो यह अपनाया जाता है। कौन? जियोडेटिक। यह अपनाया जाता है, अपनाया जाता है। जानते हैं ऐसा ये सब क्यों किया जाता है? क्योंकि आपको मैं आपको बता दूं यहाँ पे, अगर मैं पृथ्वी को ऐसे समझूं, अगर मैं पृथ्वी को ऐसे समझूं कि पृथ्वी क्या है, एक तरह से पृथ्वी को अगर ध्यान समझेंगे ना तो वो ऐसे है, चपटी सी, थोड़ी सी चपटी सी। अब हम ज्यादा चपटा दिखाए हैं, आप मत समझिएगा इसको ज्यादा चपटा। इसमें होता क्या है, इसका जो ये वाला एक्सिस है ना, ये वाला, ये और ये वाला, इसमें अंतर है। मतलब ये वाला जो इसको बोलते हैं हम लोग, इसको बोलते हैं पोलर एक्सिस, पोलर एक्सिस मतलब अक्ष। ये वो गोलाई के अंदर धंसी हुई रॉड है। इसको क्या बोलते हैं हम लोग, इक्वेटर, इक्वेटर। अब एक जान लीजिए, पोलर की जो लंबाई होती है लगभग बारह हजार सात सौ तेरह किलोमीटर, ठीक है ना, किलोमीटर। जबकि इसकी लंबाई जो होती है वो बारह हजार सात सौ छप्पन किलोमीटर किलोमीटर। लगभग जो डिफरेंस होता है दोनों में, डिफरेंस होता है वो तैंतालीस पॉइंट चार तीन किलोमीटर का होता है। तिरालीस किलोमीटर सीधा लिखा हुआ मिलता है, लेकिन आप चाहें तो इसमें थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो जाता है, ठीक है ना। तो ये आपका जो है हिसाब किताब है इसका कि तैंतालीस पॉइंट चार तीन किलोमीटर का डिफरेंस मिलता है, ठीक है। दूसरा, अगर पृथ्वी के पृथ्वी के अगर आप यहां से यहां तक मतलब ऐसे कर्व पे चले गए, कितना, लगभग अठारह किलोमीटर, अठारह दशमलव दो किलोमीटर, तो पृथ्वी आप जानते हैं, ठीक है ना, पृथ्वी के वक्रता के कारण, यहां पर अगर छोटा सा हेडिंग हम लोग पढ़ लें, effect of curvature of earth, curvature of earth, earth, तो क्या पड़ता है यहां पे, डिफरेंस बिटवीन, ध्यान समझिएगा इस चीज को, difference between between an arch an arc of an arc and and corresponding chord, मैं अभी बताता हूं ये सब क्या लिख रहा हूं मैं, corresponding chord of a length of length of eighteen point two kilometer is only one centimeter और हंड्रेड एम एम। ये सब क्या है, एक चीज, ये कहीं कहीं किताबों में आपको सौ एम एम मिलेगा, बट इग्नोर करिए, वो सही नहीं है। यदि पृथ्वी पर ऐसे, पृथ्वी के वक्रता में ऐसे वक्र लिया जाए, ठीक है, और उस पर अठारह किलोमीटर की दूरी चली जाए और उसको ऐसे मिलाया जाए सीधा, तो देखिए अठारह किलोमीटर में अगर आप चलते हैं या अठारह किलोमीटर यहाँ से यहाँ तक, देखिए ये डेटा ना बहुत तामझाम वाला है, अठारह को फिक्स मत मानिएगा, इस पर कभी और बात करेंगे, आपके डिप्लोमा में इसका बहुत दिक्कत नहीं है, ठीक है।
इस ये अठारह किलोमीटर होगा तो ये वाला जो होगा, जो इसकी आर्क होगी ये सीधा वाला, वो अठारह किलोमीटर से केवल एक सेंटीमीटर कम होगी। एक सेंटीमीटर बहुत छोटा होता है, बहुत ही छोटा, क्योंकि इतना वक्र है इसके अंदर, अठारह किलोमीटर माइनस वन सेंटीमीटर केवल होगा। बात समझ में आ रही है ना? तो ये अंतर होता है कर्वेचर का, ये इफेक्ट पड़ता है। जब इतना अठारह किलोमीटर जाने में जब इतनी सा असर पड़ रहा है तो क्यों ना उसको छोड़ ही दिया जाए। इसलिए छोटे क्षेत्रफल के लिए हम लोग क्या करते हैं, कौन सा सर्वे अपनाते हैं, प्लेन सर्वे और जियोडेटिक सर्वे को हम लोग क्या करते हैं, छोड़ देते हैं। जब बहुत बड़े एरिया का क्षेत्र सर्वे करना हो तब जियोडेटिक सर्वे या भूपृष्ठीय सर्वेक्षण को अपनाते हैं। ये हमने किस किस आधार पर वर्गीकरण इसका किया, ये हमने किस आधार पर वर्गीकरण किया इसका, किस आधार पे इसका, पृथ्वी के वक्रता पे। On the basis of purpose की अगर बात करें हम लोग कि पर्पज के आधार पर, मतलब इसमें जो उद्देश्य है उसके आधार पर अगर इसका वर्गीकरण करें तो उद्देश्यों के आधार पर हम लोग इसको कह सकते हैं कैसा कैसा सर्वे हो सकता है। इंजीनियरिंग सर्वे, ध्यान समझिएगा, इंजीनियरिंग सर्वे मतलब कोई सर्वे कर रहा है और देश की जनसंख्या जानना चाहता है तो वो भी एक तरह का सर्वे है, और उसका उसका सेंसस जानने के लिए वो उसका अलग हिसाब है, जनगणना उसकी अलग है, सेंसस दूसरा है। लेकिन हम क्या करना चाह रहे हैं, हम तो अपना कोई कंस्ट्रक्शन करना चाह रहे हैं, तो हमारा सर्वे करने का उद्देश्य है इंजीनियरिंग, इसलिए हमारा सर्वे इंजीनियरिंग सर्वे है, ठीक है। कोई और अगर करना चाहता है, वो पूरा तत्व में बिजी है, मतलब पुरानी चीजों के अवशेष निकाल रहा है, उन अवशेषों से या उन चीजों से वो पुराने समय की सभ्यताओं का अंदाजा लगा रहा है, तो उसको कह सकते हैं कि वो आर्कियोलॉजिस्ट है, आर्कियोलॉजी सर्वे उसको कहते हैं। वो जो सर्वे कर रहा है उस सर्वे को इंजीनियरिंग तो नहीं कहेंगे, उसको आर्कियोलॉजी सर्वे कहेंगे। इसी टाइप से अगर कोई व्यक्ति जल के भीतर बड़ी बड़ी पिंडों पर अपना दिमाग लगा रहा है, पानी के अंदर वाली वस्तुओं पर विचार कर रहा है, तो उसको कहते हैं वो हाइड्रोग्राफिक सर्वे करने चला है, वो हाइड्रोग्राफिक सर्वे करने चला है। बात समझ में आ रही ना? इसी तरीके से कोई और व्यक्ति ग्रहों नक्षत्रों में ज्यादा उनकी खोज खबर रख रहा है, तो इसका मतलब वो एस्ट्रोनॉमिकल सर्वे कर रहा है, एस्ट्रोनॉमिकल सर्वे कर रहा है। इसी तरीके से कोई अगर मिलिट्री वर्क्स के लिए सर्वे हो रहा है, मिलिट्री का मतलब क्या होता है, मिलिट्री का मतलब क्या होता है, अगर सेना अपने लिए कोई काम कर रही है, सेना आप समझते हैं, सेना तब अपने लिए कोई काम करती है जब तेज, मान लीजिए कोई युद्ध छिड़ गया या फिर कोई ऐसी दिक्कत आई कि पता चला कोई अंदर घुसने का प्रयास कर रहा, तुरंत तुरंत जो है किसी ब्रिज को बनाना है, आर पार जाना है, युद्ध छिड़ने वाला है, कोई मैटर है, माल जल्दी ले आना है, तमाम ऐसे जल्दीबाजी वाले काम होते हैं, तो वैसे केस में उसको कहते हैं हम लोग कि मिलिट्री सर्वे कर रहा है वो।
बंदा, जैसा जिसका काम हो उस हिसाब से सर्वे का नामांकन। अब मान लीजिए किसी को बांटना है, जमीन जायदाद का बंटवारा करना है, तो उसके लिए उसको कैडस्ट्रल सर्वे करना पड़ेगा। कैडस्ट्रल सर्वे यानी जमीन के बंटवारे के लिए या सीमाओं के निर्धारण के लिए कैडस्ट्रल सर्वे यानी भूकर सर्वेक्षण, मिलिट्री सर्वेक्षण, खगोलीय सर्वेक्षण, इसको हाइड्रो हाइड्रोग्राफिक सर्वे को हम लोग कहेंगे जल सर्वेक्षण, आर्कियोलॉजी कहेंगे पुरातत्व सर्वेक्षण, और इंजीनियरिंग सर्वे तो इंजीनियरिंग सर्वे आप जानते हैं, हिंदी में भी यही कहेंगे। तो इतने सारे ऑब्जेक्ट और एम के आधार पर या पर्पज के आधार पर सर्वे का वर्गीकरण हो सकता है, ठीक है ना। सर्वे को इन आधारों पर बांटा जा सकता है, नहीं तो सर्वे को प्लेन और जियोडेटिक के आधार पर भी बांटा जा सकता है, और नहीं तो सर्वे को नहीं तो सर्वे को फिर इंस्ट्रूमेंट, मतलब सर्वे करने में आप कौन सा इंस्ट्रूमेंट यूज कर रहे हैं उसके आधार पर भी बांटा जा सकता है। जैसे कि सबसे पहला चैप्टर ही आपका है चेन सर्वे, तो इंस्ट्रूमेंट के आधार पर जरीब सर्वेक्षण या चेन सर्वे हो सकता है, कंपास सर्वे हो सकता है। ये सब ये सर्वे करने में आपने किन उपकरणों का प्रयोग किया उसके आधार पर सर्वे का नाम है। कंपास सर्वेक्षण हो सकता है, या फिर आपका प्लेन टेबल हो सकता है, आपका थियोडोलाइट सर्वे हो सकता है, थियोडोलाइट सर्वे हो सकता है। ये सब क्या अभी मैं बताऊंगा। थियोडोलाइट सर्वे हो सकता है। उसके बाद आपका फोटोग्रामेट्री हो सकती है, फोटोग्राफी सर्वे जिसको बोलते हैं हम लोग, फोटोग्राफी सर्वे हो सकता है, या फिर आपका टी एस हो सकता है, टोटल स्टेशन की मदद से। इसमें से आपको जो पढ़ना है वो ये तीन प्लस लेवलिंग पढ़ना है। आपके सिलेबस में जो चैप्टर बनाए गए हैं वो सबसे पहला चैप्टर ही इंट्रोडक्शन के बाद chain survey, compass survey, levelling और प्लेन टेबल, तीन चार चैप्टर आपके हैं। इन्हीं उपकरणों की मदद से सर्वे करना आप सीखेंगे अपने Survey First की बुक में। अपने Survey First की बुक में आप इन्हीं उपकरणों से सर्वे करना सीखेंगे। तो मुझे लगता है कि इतना सा जितना आपने आज देखा यही वो पूरा है। आपने जितना देखा ये पूरा आपके सामने इस टाइम है, ये पूरी बात है, ठीक है ना। थोड़ा छोटा जरूर दिख रहा है लेकिन इतना ही आप लोगों ने अभी तक देखा, ठीक है। तो ये वो चीजें हैं जो आप लोगों ने समझा और देखा कि सर्वे का वर्गीकरण कैसे कैसे किया गया और उन वर्गीकरणों से आप लोगों ने क्या क्या सीखा। तो सबसे जो पहली बात जो हम लोगों को समझना था कि हम लोगों ने यहाँ पे क्या देखा, हम लोगों ने देखा कि हम लोगों ने बेसिक प्रिंसिपल ऑफ सर्वे देखा। यहाँ पे हमें यहाँ पे बेसिक प्रिंसिपल ऑफ सर्वे देखा, concept and purpose of surveying, ठीक है ना। अभी हमने ये नहीं देखा कि सर्वे करते समय मेजरमेंट, एंगुलर और लीनियर मेजरमेंट्स कैसे लेंगे उसको देखेंगे, लेकिन instrument used for taking these measurements, classification based on surveying instrument directly लिखा था, केवल सर्वेइंग इंस्ट्रूमेंट के आधार पे। जैसे हमने क्लासिफिकेशन किसके आधार पे किया था, देखिए यहाँ पे अगर आपको ध्यान होगा, देखिए क्लासिफिकेशन बेसिस और इंस्ट्रूमेंट यूज, मतलब वही जो बोला है उसने, लेकिन हमने और बेसिस पर भी क्लासिफाई किया जो उसने नहीं बोला था। इन आधारों पर भी हमने बांटा जो उन्होंने नहीं बोला था, चूंकि आता है एग्जाम में आएगा, इसलिए उन आधारों पर भी उसको समझना जरूरी है। क्लियर है बात भाई, समझ में आ गई बात कि आपने इस चीज को इस तरीके से समझ लिया, क्लियर हो गया? हमको लग रहा है कि समझ में आ गई होगी बात, पूरी पूरी बात समझ में आ गई होगी आपका इनके आधार पर, ठीक है ना। तो हमने समझ लिया यहाँ पे सर्वे का कुछ। अब बात करते हैं कि जब सर्वेक्षण करने जाएंगे तो कोई भी सर्वे आप करने जाए, इनमें से कुछ भी सर्वे करें आप अपने उद्देश्य का, उसके लिए आपको निश्चित रूप से मेजरमेंट तो लेना ही पड़ेगा। यानी आप सबसे पहली बात करेंगे किसके बारे में, मेजरमेंट्स के बारे में, ठीक है। आप सबसे पहला बात करेंगे किसके, मेजरमेंट्स इन सर्वे के बारे में, ठीक है, मेजरमेंट्स इन सर्वे। तो देखिए जब भी कोई इंजीनियरिंग सर्वे काम करना जाएंगे तो दो ही टाइप के मेजरमेंट्स मुख्य रूप से लिए जाते हैं। पहला मेजरमेंट्स क्या लिया जाता है, जिसको कहते हैं हम लोग लीनियर मेजरमेंट, लीनियर मेजरमेंट, और दूसरा होता है आपका एंगुलर मेजरमेंट, ठीक है ना, एंगुलर मेजरमेंट। यानी इसको बोलते हैं रैखिक मापन, इसको बोलते हैं हम लोग रैखिक मापन, रैखिक मापन, और इसको बोलते हैं हम लोग कोणीय मापन, कोणीय मापन। तो रैखिक मापन क्या होता है आप भी जानते हैं कि मैंने बोला कि किसी भी चीज को नक्शे पर दर्शाने के लिए अपना नक्शा जब बनाएंगे तो नक्शे में मान लो यहाँ पे हमने पॉइंट लगा, यहाँ दिल्ली रहेगा, कितना दूर खींचे यार कि जयपुर, गोरखपुर और तमिलनाडु, ये सब जगह आने लगे, तो उसके लिए आपको उसकी जगह की दूरी तो पता होनी चाहिए, और वो दूरी मापने के लिए आपको रैखिक मापन लेनी पड़ेगी और दिशा मापने के लिए कोणीय मापन लेना पड़ेगा। तो ये तो सामान्य बात मैंने बताई, इतना ही तो होगा नहीं, लेकिन हाँ हम एक हिंट करते चल रहे हैं। तो लीनियर मेजरमेंट में पहले आप उन किन चीजों का प्रयोग करेंगे जिससे आपका ठीक ठीक जो है वो आ, मतलब समझ में आए। तो लीनियर मेजरमेंट्स लेने के लिए, जो रैखिक माप है उनको लेने के लिए आपको क्या क्या करना पड़ सकता है, तो आप किसका यूज कर सकते हैं, चेन का, आप कर सकते हैं यूज टेप का, आप कर सकते हैं यूज ई डी एम का, आप कर सकते हैं यूज टोटल स्टेशन का। ये सब क्या है, सीधी दूरी। आप यूज कर सकते हैं टैकोमीटर का, टैकोमीटर का। ये सारे वो तरीके हैं जिनसे दो बिंदुओं के बीच में आप दूरियां क्या कर सकते हैं, माप सकते हैं इन तरीकों से। अब ये क्या है इनके बारे में धीरे धीरे आपको बाद में पता चलेगा, कुछ अभी जानेंगे, कुछ Survey-2nd में जानेंगे, लेकिन आप सुनते तो जाएंगे तभी आपको समझ में आएगी चीजें। इसी तरीके से जब एंगुलर मेजरमेंट की बात आती है तो आप सबसे आसानी से यूज कर सकते हैं कंपास का, फिर आप यूज कर सकते हैं थियोडोलाइट का, आप यूज कर सकते हैं टोटल स्टेशन का। यानी और भी हैं, जैसे सेक्सटेंट बॉक्स छोटे माइनर इंस्ट्रूमेंट है, सेक्सटेंट बॉक्स है, सेक्सटेंट बॉक्स है छोटा सा, इसको इसमें रखना कुछ अच्छी बात नहीं है, लेकिन हाँ ये भी एक तरह से क्या है, कोण मापने वाले उपकरण है। और ये कौन से हैं आपके रेखा के मतलब लंबाई मापने वाले उपकरण है। तो इन मेजरमेंट्स को लेने के लिए या लीनियर मेजरमेंट आपको लेना हो यानी रैखिक मापन लेना हो, या आपको एंगुलर मेजरमेंट यानी कोणीय मापन लेना हो, दोनों ही लेने के लिए आपको उपकरणों की जरूरत पड़ेगी और इन्हीं उपकरणों का प्रयोग करके आप मापेंगे, ठीक है ना। तो पहला चैप्टर जो हम लोग अपना शुरुआत करेंगे, इसमें देखिएगा सिलेबस में हम लोग के क्या दिया गया है सिलेबस में। तो देखिए instrument use for taking these measurement. सबसे पहली बात देखिए लिखा है concept and purpose of surveying, measurements, linear and angular units of measurement. Units क्या, एंगुलर मेजरमेंट्स की यूनिट क्या होगी, लीनियर की यूनिट क्या होगी। तो यूनिट मापने के लिए यूनिट को मैं थोड़ा सा बता दे रहा हूं, आप लोग पहले से जानते हैं तो उस पर ज्यादा फोकस नहीं करना है। लेकिन instrument use for taking these measurement, कौन से ऐसे इंस्ट्रूमेंट है जो इन मेजरमेंट्स को लेने के लिए प्रयोग किए जाते हैं, तो कौन कौन से हैं वो भी मैंने बता दिया। फिर classification based on surveying instrument भी मैंने बता दिया। लेकिन हम लोग एक चीज नहीं देखें यूनिट के बारे में। तो देखिए लंबाई या दूरी मापने की जो यूनिट होती है, यूनिट वो किस में हो सकती है, यूनिट हो सकती है किसमें, मीटर, किलोमीटर, ये एम के एस सिस्टम हो सकती है। फिर उसके बाद आपका फीट, उसके बाद इंच भी इसमें मान लीजिए इंच फीट में आप रख सकते हैं इसको, इंच या फिर फीट में। इसके अलावा आप दूरियों को फरलांग, फरलांग, फिर माइल, इनमें भी रख सकते हैं। मतलब ये वो तरीके हैं जिनसे मापन किसी न किसी तरीके से यूनिट में किया जा सकता है। फरलांग, मील, इंच, फीट, मीटर, किलोमीटर में दूरियों को आप माप सकते हैं। जबकि कोणीय मापन में दो ही मुख्य रूप से प्रयोग किए जाते हैं। कौन कौन से इसमें यूज किए जाते हैं? आप कोण को या तो डिग्री में मापते हैं, डिग्री में मापते हैं, या फिर आप कोण को रेडियन में मापते हैं, ठीक है ना, रेडियन में मापते हैं। या तो आप उसको डिग्री में मापते हैं या तो फिर आप उसको रेडियन में मापते हैं। तो हमारे जितने इंस्ट्रूमेंट बने हैं वो डिग्री या मिनट तक मापते हैं, रेडियन में फार्मूला वगैरह आएगा उसको हम लोग देखा जाएगा। तो ये था पहले चैप्टर का इंट्रोडक्शन पूरा। लेकिन हो सकता है कि आपके दूसरे चैप्टर में उतनी चीजें ना दी हो, तो फिर मुझे एक एक चैप्टर और पढ़ाना पड़ेगा जो सिलेबस में भले न लिखा हो, लेकिन उसकी बिना आप आगे नहीं बढ़ सकते हैं, ठीक है ना। तो उस चैप्टर को हम लोग अलग से पढ़ लेंगे, या हो सकता है आपके उसी चैप्टर में इंक्लूड किया हो, तो दे चाहे ना दे, पढ़ना है हमको। तो अब अगले चैप्टर का इंतजार करिए। इंट्रोडक्शन हमने बता दिया, सर्वे का उद्देश्य क्या है ये सब समझा दिया। चैप्टर अगर पसंद आ रहा हो और आगे आपको कंटिन्यू करना हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पूरे कोर्स का लिंक है, कैसे मिलना है नीचे स्क्रॉल करते हुए आपको सब दिख रहा है स्क्रीन पे कि कैसे मिलना है। Whatsapp नंबर दिया गया है, उस पर कॉन्टेक्ट करके आप कोर्स परचेज करके अपनी पढ़ाई को बहुत ही इफेक्टिव प्राइस में कंटिन्यू कर सकते हैं। अब आगे के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत, धन्यवाद।